लालू जी से मेरा एक ही चीज़ कहना है कि वो अपने स्वास्थ्य का ध्यान दें, उनका स्वास्थ्य न गिर जाए, सरकार गिरने से ज़्यादा अपना स्वास्थ्य न गिरे, इसकी चिंता उनको करनी चाहिए। ऐसा किए होंगे तो जाएंगे जेल। इतना इठला क्यों रहे, अगरा क्यों रहे? उनके पिताजी जेल की यात्रा किए हैं कि नहीं किए हैं इसी देश के अंदर? ये तेजस्वी यादव आठवीं पास करके नौवीं में फेल हो गए और टेंथ तक की पढ़ाई पूरा नहीं कर पाए। तो जो फेल होने पर प्रसन्न होगा वह आगे पढ़ाई कैसे कर पाएगा? थोड़ा अपना बालक बुद्धि से बाहर निकले अगर लंबे समय तक चलना है तो। वैसे हम तो लालू जी के स्वास्थ्य की प्रार्थना कर ही रहे हैं आपके चैनल पर भी, लेकिन लालू जी के बाद इनका क्या होगा ये इसकी चिंता करें ना अभी से।
नमस्कार, मैं प्रिंस कुशवाहा, First Bihar Jharkhand देख रहे हैं। देखिए, rjd आज अपना स्थापना दिवस मनाई। लालू प्रसाद यादव उस कार्यक्रम में भाग लिए और कहा कि देखिए, सरकार कभी भी बिहार में गिर सकती है, बहुत ही कमजोर सरकार है, आप लोग तैयार रहिए। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ BJP के नेता और पूर्व मंत्री जीवेश मिश्रा हैं। लालू प्रसाद यादव कह रहे हैं सरकार कभी भी गिर जाएगी, बहुत कमजोर सरकार है आप लोगों की।
लालू जी भूत पूजते हैं, उनको कहाँ से ये बात मालूम है तो लालू जी बताएंगे। सरकार बहुत मजबूत सरकार है। सरकार का इस चुनाव का रिजल्ट आने के बाद बिहार के अंदर 40 में से हम लोगों ने 30 सीट जीता, तो एनडीए गठबंधन का बिहार के अंदर चमत्कार और कमाल रहा कि राजद के लोग दावा कर रहे थे कि 25 से अधिक सीटें हम जीतेंगे चुनाव होने के बाद, और परिणाम रहा कि केवल 4 सीट पर राजद सिमट गई और कम सीट पर लड़ने वाली कांग्रेस उनके गठबंधन के साथी उनकी तुलना में अच्छा प्रदर्शन किया। तो लालू जी को इन इन बातों की चिंता करनी चाहिए कि कांग्रेस पार्टी राजद के ऊपर सीढ़ी लगाकर उनसे आगे जाने की चेष्टा कर रही है बिहार के अंदर। जहां तक भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड का सवाल है या अन्य गठबंधन के सहयोगी का सवाल है, तो चट्टान के जैसा ये गठबंधन मजबूत है, एक है और सरकार बहुमत की सरकार है। ये अपने कार्यकाल को पूरा करेगी। आदरणीय नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में हम लोग बिहार में अच्छा कर रहे हैं और 25 का चुनाव भी माननीय नीतीश जी के नेतृत्व में ही लड़ेंगे। हमारे पास बिहार के अंदर आदरणीय नीतीश कुमार जी जैसा नेता है, केंद्र में आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जैसा नेता है, तो लालू जी बिल्कुल परेशान न हो। लालू जी से मेरा एक ही चीज़ कहना है कि वो अपने स्वास्थ्य का ध्यान दें।
उनका स्वास्थ्य न गिर जाए, सरकार गिरने से ज़्यादा अपना स्वास्थ्य न गिरे, इसकी चिंता उनको करनी चाहिए। सरकार तो चलेगी ही पच्चीस तक, हम तो भगवान से प्रार्थना करते हैं कि वो भी चलें पच्चीस तक, लंबे समय तक रहें, अपने स्वास्थ्य की चिंता करें, वो न गिरे इसका ज़्यादा ध्यान रखे बशर्ते सरकार का।
तेजस्वी यादव कह रहे हैं अपने वोट को लेकर कहा, तेजस्वी कह रहे हैं कि 19 परसेंट वोट हमारी बढ़ी है।
उन्नीस परसेंट वोट बढ़ गया तो खुश हों, मिठाई बांटे, खूब प्रसन्न रहें। सीट उनको आया जीरो से चार, पिछली बार जीरो पर थे, इस बार चार सीट आया, तो चार सीट लेकर खुश होना ये बालक बुद्धि की निशानी है। और आपने देखा कि केंद्र में भी एक नेता है कि 543 में निन्यानवे सीट ला करके प्रसन्न है, तो फेल होने के बाद प्रसन्न होना तेजस्वी यादव की फितरत में रहा है। इसीलिए तेजस्वी यादव आठवीं पास करके नौवीं में फेल हो गए और टेंथ तक की पढ़ाई पूरा नहीं कर पाए। तो जो फेल होने पर प्रसन्न होगा वह आगे पढ़ाई कैसे कर पाएगा, वह आगे की राजनीति कैसे कर पाएगा, ये तो तेजस्वी यादव ज़्यादा बेहतर बता पाएंगे।
तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि पुल हम गिराए हैं, पेपर लीक हम करवा रहे हैं, तमाम चीज़ है हम ही कर रहे हैं, तो हम लोग को जेल क्यों नहीं भेज रहे हैं लोग, फिर कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं?
इंतजार करें, अगर ऐसा किए होंगे तो जाएंगे जेल, ऐसा किए होंगे तो जाएंगे जेल। इतना इठला क्यों रहे, अगरा क्यों रहे? उनके पिताजी जेल की यात्रा किए हैं कि नहीं किए हैं इसी देश के अंदर? ही जेल जाने के लिए इतना बेचैन क्यों है? जेल तो जिस दिन आपके कर्म कुकर्म प्रमाणित हो जाएंगे, जेल तो जाना ही पड़ेगा। इस सरकार में कोई बच नहीं सकता है, कितना भी रसूख वाले आदमी हो, ये एनडीए की सरकार में वो बच नहीं सकती है, न केंद्र में न राज्य के अंदर। इसलिए इठलाने की जरूरत नहीं, इतराने की जरूरत नहीं है।
तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि आप लोग जो आरक्षण विरोधी हैं, आप लोग के सरकार में अपराध बढ़ गया है, भ्रष्टाचार बढ़ गया है।
तेजस्वी यादव जी को पूछिएगा, इतिहास को पढ़ें, अपने ही राज्य के इतिहास को। उनके पिताजी और उनकी माताजी पंद्रह साल यहाँ मुख्यमंत्री के तौर पर बिहार में शासन करने का काम किया। किसको रिजर्वेशन दिया उन्होंने? क्यों गरीबों को ठगते हैं ये लोग? कै कितनी बार आरक्षण को बेचेंगे बाजार में आकर? पंद्रह में बेचा, उन्नीस में बेचने की कोशिश किया, बीस में बेचा, फिर पच्चीस चौबीस में बेचा, कितनी बार बेचेंगे आरक्षण को? इस देश का आरक्षण संवैधानिक प्रक्रिया के आधार पर दिया गया है। यह कोई दल, किसी पार्टी के लोग न इस, इसको हटा नहीं सकते हैं। अब ये लोग तो जब भी चुनाव आता है तो आरक्षण की मार्केटिंग शुरू कर देते हैं। सवाल ये उठता है कि तेजस्वी यादव के पिताजी और माताजी ने अपने पंद्रह साल के कार्यकाल में किसको आरक्षण दिया, किस जगह आरक्षण दिया?
ये बात वो बताए ना लोगों को आकर के कितने लोगों को आरक्षण दिया। पंद्रह साल की सरकार उनकी थी और उस सरकार के मुखिया दो दो उनके घर के थे, माता और पिता। तो वो उनसे पूछे ना कि आपके पंद्रह साल में बिहार के लोगों को कितना आरक्षण मिला, स्पष्ट करें ना। आरक्षण उन्होंने दिया था, पैंसठ परसेंट आरक्षण बिहार का, बिहार के संसदीय, बिहार का जो विधायिका है, बिहार विधानसभा ने दिया था। वो किसी एक व्यक्ति का किया हुआ काम नहीं है, वो सामूहिकता के साथ सब लोगों ने उसको बढ़ाने का विचार किया था और विचार करने के बाद उसको पास किया गया था। हम लोगों ने तो सब मिल के पास किया था उसका। अब कोई मामला कोर्ट में है तो कोर्ट क्या संज्ञान लेती है, सरकार उसको देखेगी, सरकार उसको चुनौती दे रही है, सरकार उसको देखेगी। थोड़ा अपना बालक बुद्धि से बाहर निकले अगर लंबे समय तक चलना है तो। वैसे हम तो लालू जी के स्वास्थ्य की प्रार्थना कर ही रहे हैं आपके चैनल पर भी, लेकिन लालू जी के बाद इनका क्या होगा ये इसकी चिंता करें ना, अभी से अपने अपनी चिंता करें ना। सत्य बोलकर राजनीति करना सीखे, सही लेकर लोगों के बीच जाएंगे, सीढ़ियां चढ़ने में समय लगेगा, लेकिन मजबूती के साथ ऊंचाई पर ऊंचाई पर जा पाएंगे। और झूठ बोलकर, असत्य फैला करके, लोगों में भ्रम पैदा करके, गरीबों को में को भ्रम में रख करके उसका वोट ले लेना, कहना हम उन्नीस परसेंट वोट बढ़ा लिए, ये सब गलत बात है। राजनीति सत्य की होनी चाहिए, राजनीति ठीक तरीके से लोगों के बीच पहुंचनी चाहिए। राजनीति के प्रति तभी लोगों का आकर्षण बढ़ेगा, यूथ का आकर्षण बढ़ेगा। अगर हम गलत राजनीति करेंगे तो यूथ में राजनीति के प्रति नफरत पैदा होगा।
तो आपने देखा हमारे साथ बिहार सरकार के पूर्व मंत्री जीवेश मिश्रा थे। उन्होंने साफ तौर पे कहा कि लालू प्रसाद यादव अपने स्वास्थ्य की चिंता करें। बिहार में सरकार पूरी तरीके से एकजुट है, मजबूती के साथ सरकार है, कुछ होने जाने को नहीं है। 2025 में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही होंगे। बहरहाल इसको इतना ही। इसी तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे। First Bihar Jharkhand देख रहे हैं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.